यदि आप भी करते हैं online food order तो ये आपके लिए बेहत काम की खबर है जी हाँ एक शक्स जिसने मंगाया कुछ और लेकर जिसके बाद निकला तो वो दंग रह गया नमस्ते विर नाम धिवैंचु और आप देख रहे हैं इन खबर दरसल मुंबई के ये मामला है मुंबई में एक शक्स ने online food की रूप में पिट्जा ओर्डर किया जिसके बाद जब पिट्जा घर पहुंचता है तो उसके पिट्जा में कुछ कांच के टुकडे निकलते हैं ये कांच के टुकडे उसके लिए बेहत खतरनाक साबित हो सकते हैं और उसने इस कांच के टुकडों के साथ पिट्जा का फोटो ट्वेटर हैंडल पर मुंबई पुलिस के साथ सार पिट्जा कंपनी को भी पूरी तरह से टेक किया और उसके बाद लिखा कि ये मेरी जान के लिए भी खतरनाक साबित हो सकता है और उसके साथ ही अरुन कॉलूरी नाम के शक्स ने पिट्जा जो भोजन की गुणवत्ता पर भी कई तरह के सवाल उठाएंगे अगर आपके कभी पिट्जा में कोई काच का टुकला निकल जाए या फिर किसी भोजन के पधार्द में जो आपने ऑनलाइन मंगवाया है अगर उसमें कुछ ऐसा निकल जाता है तो आपके साथ कैसा हो या फिर आप पर क्या बीते जिहां ये खतरनाग भी हमारी जान के लिए फो सकता है बोजन की गुणवत्ता पर इसको लेकर सवाल उठाया जा रहे है शोशल मीडिया पर ये पोस्ट काफी वायरल हो रहा है मुंबई का इस शक्स है जब मुंबई पुलिस को टच्ग किया गया तो मुंबई पुलिस के ओड़ से सामने से रिप्लाइ भी आया सामने से मुंबई पुलिस का कहना है कि अगर आप किसी भी कानूनी उपाय की मांग कर रहे हैं पूरी भी जाज किये प्रक्रिया में उनका कहना है आउटलिट चेक करके इसकी पूरी जाज की जाएगी वहीं आपको बताते हैं शक्स ने जब विट्टर हैंडल पर ये शेर किया पिट्जा के साथ काज के टोड़े साफ त्यार पर देखे जा सकते हैं उसमें लेकिन उसने आउटलिट या फिर कहें के आउटलिट के साथ किसी प्रकार की डैट जो है मेंशन नहीं की है कि आखिर कब ओर्डर किया गया था लेकिन विट्जा कमपनी पर बोजन की गुडवत्ता को लेकर कई तरह की सवाल भी उठाए जा रहे हैं तो मॉंबई गए मामला था जहां प कभी ऐसा हुआ है या फिर क्या है वीडियो पर आपकी राय कमेंट करके बताइए और तमाम खबरें सबसे पहले देखते रहने के लिए आप बने रहें इन खबर के साथ इन खबर चानल को सब्सक्राइब करें